Heating curve होता क्या है समझते हैं, नाम में ही दिखाई दे रहा है। अगर हम किसी चीज़ को heat करेंगे, हीटिंग समय के साथ साथ वो heat होता जा रहा है, तो उसकी कोई प्रॉपर्टी चेंज हो रही होगी। वो प्रॉपर्टी क्या है? तो बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, हम टेम्परेचर यहाँ पर मेजर करेंगे तो हम यहाँ पर देखते हैं variation in temperature with respect to time T, यही हो जाता है हमारा heating curve. अब इसके कुछ पहले फील लेने की कोशिश करते हैं। मान लो मेरे पास एक इस तरीके से यहाँ पर लाइन आती है, this is line one and this is line two. ये इसको मैं बोल देता हूँ, ये है बी, ये है हमारे पास ए। इनको देख के आप क्या फील करते हो? आप ऐसे समझो कि यहाँ पर हमारे पास इसको हम heat कर रहे थे, कैसे कर रहे थे? कंटिन्यूसली heat कर रहे हैं, कोई पी पावर का हमने उसमें सोर्स लगा रखा है। अच्छा, किसी भी गिवन अमाउंट ऑफ टाइम में दोनों को ही बराबर अमाउंट में हमने heat एनर्जी दी, लेकिन हम देखते हैं कि ए में जो टेम्परेचर चेंज है वो ज़्यादा है और बी में जो टेम्परेचर चेंज है वो एक्चुअली कम है। इसका मतलब एनर्जी दोनों को सेम देते हैं, ए का टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ जाता है, बी का टेम्परेचर उतना ज़्यादा नहीं बढ़ता है, यानी बी की heat होल्ड करने की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा होगी। हम बोलेंगे बी की थर्मल कैपेसिटी ज़्यादा है, इसकी थर्मल कैपेसिटी कम है, इसका टेम्परेचर फटाक से बढ़ जाता है। ये हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो इसी चीज़ को हम लिख लेते हैं कि हमारे पास heat होती है M S delta T. Alright, किसी भी छोटे से टाइम इंटरवल डेल्टा टी में अगर हमारे पास पावर का सोर्स पी है, जिसकी पावर पावर वैल्यू पी है, पी इंटू डेल्टा टी की वैल्यू हो जाती है एम एस डेल्टा टी। यहाँ से हमें मिलता है, देखो delta T upon delta T क्या चीज़ हो जाएगी, ये delta T upon delta T ये हो जाएगा, बेसिकली आप समझ सकते हो ये D Y upon D X की तरह है, जो कि इस ग्राफ का स्लोप है। इसी को हम लिख देंगे डेल्टा टी बाई डी, ये आ जाता है P upon M S, which is slope of T T graph. ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। हमारे पास आता है इसी का differential form D T upon D T is equal to P upon M S, mass into specific heat capacity. ये पी यहाँ पर पावर है, इनपुट पावर, इसको मैं बोल देता हूँ इनपुट पावर, और इसी की वैल्यू हो जाएगी। अच्छा बताओ, mass into specific heat capacity क्या होता है? ये हमें पता है, ये होती है हमारी थर्मल कैपेसिटी या फिर heat कैपेसिटी इसे सिंपली बोल देते हैं। तो इसी को मैं लिख दूंगा पी डिवाइडेड बाय सी, ये हो जाएगी हमारी heat कैपेसिटी, ये है हमारे पास मास, ये है हमारी स्पेसिफिक heat कैपेसिटी।
capacity. और ये जो चीज़ आई है इसको हम क्या बोलेंगे, ये है हमारा स्लोप, दिस इज स्लोप। हम देखते हैं कि slope is inversely proportional to specific heat capacity या फिर सिर्फ heat कैपेसिटी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आप लिख लो। Slope is proportional to one upon M S या फिर slope is proportional to is proportional to one upon specific heat capacity भी आप इसको बोल दोगे। इसको हम बोलते हैं सिर्फ थर्मल कैपेसिटी। इस पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस डायरेक्टली पूछे जाते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Heating curve ऑफ वाटर, तो यहाँ पर हम वाटर का heating curve बना रहे हैं। इसमें हम क्या कर रहे हैं, वाटर का एक हमारे पास अमाउंट होगा, मान लो एक किलो है, जितना भी है, उसको हम पी पावर के सोर्स से गर्म कर रहे हैं। पावर का सोर्स कांस्टेंट है, है ना, कांस्टेंट पावर का सोर्स है। यहाँ पर हम उसको गर्म कर रहे हैं और जो हमारी इनिशियल कंडीशन है ना, पानी जो है हमने ली है आइस, आइस भी ज़ीरो डिग्री पे नहीं, उससे थोड़ा ठंडी थी। तो यहाँ पर समय के साथ साथ मान लो यहाँ पर हमारी आइस थी किसी टेम्परेचर पे और समय के साथ साथ आइस गर्म होगी इस तरीके से, गर्म होते होते कहाँ तक पहुँच जाएगी, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे। यहाँ पे ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे आइस पहुँच जाएगी। उसके बाद आइस और गर्म नहीं हो सकती, वो आइस मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। मेल्ट होना शुरू होगी तो यहाँ पर इस तरीके से थोड़ी देर तक उसका फेज चेंज होगा, उसका टेम्परेचर बढ़ता नहीं है, टेम्परेचर उतना ही रहता है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे ही रहेगा। और एक समय के बाद हमारे पास यहाँ पर पूरी की पूरी आइस थी इस टाइम तक, फिर उसके बाद पूरी की पूरी हमारे पास यहाँ पर वाटर में कन्वर्ट हो चुकी है। ओके, फिर उसके बाद फिर से हम उसको गर्म करे जा रहे हैं, गर्म तो करे ही जा रहे हैं, तो यहाँ पर फिर उसका टेम्परेचर बढ़ने लगेगा, इस तरीके से उसका टेम्परेचर बढ़ता है। यहाँ पर बढ़ते बढ़ते टेम्परेचर हो जाएगा इसका हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। उसके बाद क्या होगा, उसको और गर्म कर रहे हैं, अब टेम्परेचर और बढ़ नहीं सकता, पानी बॉयल होने लगेगा और यहाँ पर हमारे पास फेस चेंज होगा। तो बहुत देर तक हम देख रहे हैं कि पानी बॉयल ही होता रहता है, बॉयल होता रहता है, उड़ता जाता है, उड़ता जाता है, इवेपोरेट होता जाता है। और यहाँ पर कहीं बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इवेपोरेशन। उसके बाद फिर से हमारे पास पानी पूरा स्टीम में कन्वर्ट हो चुका है, है ना, लिक्विड से पूरा का पूरा गैसियस स्टेट में आ गया है और अब उसका टेम्परेचर फिर से बढ़ने लगता है इस तरीके से। ये हमारे पास ऐसे ग्राफ आ जाता है। अब इस heating curve में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको हम लिख लेते हैं। जैसे सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर हमारे पास सॉलिड स्टेट थी, ये वाला पूरा था हमारे पास सॉलिड स्टेट, ये हमारे पास है सॉलिड प्लस लिक्विड। इस तरफ हमारे पास सॉलिड था, यहाँ पर पूरा का पूरा लिक्विड हो गया, तो मैं लिख दूंगा this is S plus L.
ये वाला है पूरा का पूरा लिक्विड, ये वाला हमारे पास लिक्विड प्लस गैस है ना, यहाँ तक आते आते पूरा का पूरा लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो चुका है और ये पूरा का पूरा है हमारे पास जी, ठीक, ओके। हमने जो heat उसको दी है वो क्या, कितनी heat है, देखो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ ये हमारे पास कुछ टाइम इंटरवल है इस तरीके से, है ना। दिस इज डेल्टा टी, इस टी का कुछ मैं नाम दे सकता हूँ। यहाँ पर क्या हो रहा होगा, हमारे पास मेल्टिंग हो रही है, तो डेल्टा टी फ्यूजन लिख दूँ इसको मैं, फ्यूजन वाली लेटेंट heat यूज़ होती है इसलिए यहाँ पर डेल्टा टी फ्यूजन की तरह मैंने लिख दिया। और ये वाला जो है इस टाइम इंटरवल को, इसको भी मैं कोई नाम देना चाहता हूँ, इसको मैं नाम दे देता हूँ डेल्टा टी ऑफ वेपराइजेशन। इस तरीके से मैंने इनको नाम दे दिया टाइम इंटरवल्स को। हमारी जो heat है, है ना, यहाँ पर जो heat दी गई होगी वो हो जाएगी power into delta T of fusion, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, mass into latent heat of fusion. Similarly यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ डेल्टा टी ऑफ वेपराइजेशन, वो कितना समय लगा है उसको मल्टीप्लाई कर दो आप पावर से, तो वो हमें मिल जाएगा Q is equal to, है ना, कितनी heat हमने दी है, कितनी heat दी है, जो भी मास था multiplied by latent heat of vaporization, तो m into L V. अब यहाँ पर हम करना क्या चाहते हैं, हम इन दोनों ही इक्वेशंस को अगर डिवाइड करें तो देखो मास से मास कैंसिल हो जाएगा, P से P कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास एक वैल्यू आ जाएगी। दोनों को अगर आप डिवाइड कर दो, delta T of vaporization divided by delta T of fusion will give us L V upon L F. ये रेशियो कितना है, हमें वैल्यूज़ पता है। वेपराइजेशन की जो हमारी स्पेसिफिक लेटेंट heat होती है वो होती है 540 कैलोरी पर ग्राम, है ना, कैलोरी पर ग्राम। यहाँ पर हमारे पास होता है नीचे फ्यूजन कितना होता है, 80 कैलोरी पर ग्राम। क्या हो गया देखो, ये कट गया इस तरीके से, कट गया इस तरीके से, 54 डिवाइडेड बाई 8 आया, 7 8 आर 56, तो ये 7 से थोड़ा सा कम है, इसकी वैल्यू आ जाती है 6.75 अप्रॉक्सीमेटली आप इसको 7 समझो। तो जब भी अब से आप ये ग्राफ बनाओगे तो इस बात का ध्यान रखना कि ये वाली जो लेंथ आप बनाने वाले हो वो इस लेंथ की लगभग 7 गुना होती है, इतना लंबा उसका होना ज़रूरी है, है ना। और ये जो लेंथ का रेशियो होता है वो लेटेंट हीट्स का भी रेशियो होता है, ये आपको समझना ज़रूरी है। ओके, अब देखो हमें और एक चीज़ पता है, हमें क्या पता था, स्लोप के बारे में हम अभी पढ़ाई कर चुके हैं। स्लोप हमें पता है was proportional to one upon M S. Her case में यहाँ से जो भी मास था वही मास तो पूरा का पूरा गर्म होता है, तो मास सब जगह सेम है, तो हम लिख सकते हैं slope is proportional to one by S. यहाँ पे मैं डायरेक्टली लिख दूंगा वन बाई एस।
क्या हमें इन तीनों की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी के बारे में कोई आइडिया है? यस, वी नो। हमें पता है कि specific heat capacity of ice is approximately equal to specific heat capacity of steam, which is approximately equal to specific heat capacity of water liquid divided by 2। तो ये रिलेशन भी हमें पता है। इससे हमें क्या चीज़ पता चल जाती है, देखो इनको अगर आप इन्वर्स कर दो इस तरीके से तो वो स्लोप के बारे में हमें पता चल जाएगा। यहाँ से हम बोल सकते हैं slope of solid is equal to slope of gas is equal to twice the slope of liquid. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। This is for water. समझने की कोशिश करते हैं, फील लेने की कोशिश करते हैं। हमारे पास सॉलिड स्टेट में और गैसियस स्टेट में स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कम होती है, है ना। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी वाटर की हाफ ही होती है। तो यहाँ पर थोड़ी सी एनर्जी दोगे फटाक से टेम्परेचर बढ़ जाएगा, यहाँ भी थोड़ी सी एनर्जी दोगे फटाक से टेम्परेचर बढ़ जाएगा। लेकिन लिक्विड वाटर में एनर्जी देते हैं तो टेम्परेचर उतनी जल्दी नहीं बढ़ता है, है ना। तो इसीलिए यहाँ पे स्लोप कम है। ये देखो, ये बहुत जल्दी बढ़ जाता है, ये धीरे धीरे बढ़ता है। इनका रेशियो कितना है, वन रेशियो टू वाली बात है यहाँ पर, ठीक है। न्यूमेरिक वैल्यूज़ ऐसी हैं, पानी बस ऐसा होता है। तो ये कुछ वैल्यूज़ हमें समझनी थी। ये तो स्लोप के बारे में हमने लिख दिया, साथ में हम लिख सकते हैं, delta T of vaporization is approximately equal to six point seven five times delta T of fusion वाला जो है, या फिर मेल्टिंग वाला आप इसको लिख सकते हो। ये दो वैल्यूज़ हमारे काम की हो गई हैं। अब इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं जहाँ पर हम दो ग्राफ्स को कंपेयर करेंगे। इस क्वेश्चन में हम कुछ ग्राफ्स बनाएंगे। सबसे पहले मान लो मैं ग्राफ बनाता हूँ one kilogram of ice at zero degree Celsius. इसका ग्राफ मैं ब्लू लाइन से बनाऊंगा, है ना। तो ये मेरे पास पहले तो देखो आइस है, आइस को ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे गर्म करूँगा तो डायरेक्ट लेटेंट heat जाएगी उसको, है ना। उसका टेम्परेचर और बढ़ नहीं सकता, ज़ीरो से बढ़ के प्लस वन नहीं हो सकता इसका, पहले मेल्टिंग होगी। तो हमारे पास इस तरीके से कुछ ग्राफ आएगा, है ना, कांस्टेंट रहने वाला है, लेटेंट heat होगी। फिर उसके बाद उसका टेम्परेचर बढ़ेगा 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 और ये हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट तक हम पहुंच जाएंगे इस तरीके से, जो जाता है हमारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये था ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। और उसके बाद हमारे पास फिर से इस तरीके से कुछ लेटेंट heat आएगी और ये जो लेंथ है, ये लेंथ कितनी होनी चाहिए, ये जितनी भी लेंथ बनाई थी उसकी six point seven five times ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए। टेक्निकली ये मैंने ग्राफ गलत बना दिया है, इसको मैं फिर से सही करने की कोशिश करता हूँ। ये कुछ ऐसा हमारे पास हो जाएगा, देखो ये।
है ना। और फिर उसके बाद यहाँ से हमारे पास फिर से टेम्परेचर राइज करेगा। राइज ऐसे करेगा कि ये जो एंगल है थीटा और ये जो एंगल है ये थीटा वन, ये था थीटा टू, तो इसका स्लोप डबल होगा इसके स्लोप से, वहाँ पे जल्दी जल्दी बढ़ता है हमारे पास टेम्परेचर। मैं लिख सकता हूँ tan theta two is equal to twice of tan theta one. ठीक, ये चीज़ें सबको समझ में आ गई, तो इसको भी हम नोट कर देते हैं। This is theta one, this is theta two. हम लिख सकते हैं tan theta two is equal to twice of tan theta one. ये हमारे पास आने वाला है। क्या इस ग्राफ का एरिया अंडर द कर्व हमारे किसी काम का है? किसी काम का नहीं है वो, ठीक। हर जगह एरिया अंडर द कर्व किसी काम आता है ऐसा ज़रूरी नहीं है। ऑलराइट, दूसरे केस में हम लेंगे one kilogram of water at zero degree Celsius. तो one kilogram water at zero degree Celsius, graph क्या इसका हमें ऑलरेडी दिख रहा है। देखो वाटर है at zero degree Celsius. Actually जब हमने आइस ली थी ना और उसको गर्म किया था तो हम यहाँ पहुँचे थे, ये क्या था? ये वही तो था one kilogram water at zero degree Celsius, है ना। तो यहाँ से आगे का जो भी ग्राफ है वही ग्राफ ये वाला होना है। तो हम अगर ग्रीन वाला ग्राफ बनाएंगे तो वो हमारे पास इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पर ये वाला एंगल भी हो जाएगा थीटा वन, ये वाला एंगल भी हो जाएगा थीटा टू। बहुत ही सिमेट्रिकल सा ग्राफ। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने दोनों के केस में मास की वैल्यू सेम ली थी, खाली जो एक शिफ्ट आ गया ना इधर ऐसे लेफ्ट में सरक गया, सॉरी इस तरफ सरक गया ग्राफ। क्यों सरक गया? क्योंकि हमने लेटेंट heat वाला पार्ट उड़ा दिया। तो तीसरा कंपैरिजन हम कर लेते हैं। इस बार मेरे पास है two kilogram ice at zero degree Celsius. Two kilogram ice at zero degree Celsius. Ice वाला ग्राफ कौन सा है? ये था हमारा वन किलोग्राम आइस का ग्राफ। वन किलोग्राम की जगह हमने बस टू किलोग्राम कर दिया। तो सारी की सारी चीज़ें सेम होंगी, लेकिन जो उसको हम पावर दे रहे थे ना, पावर की वैल्यू तो पी की पी ही है। तो उसको हर एक टाइम इंटरवल में, है ना, हर मतलब यहाँ से यहाँ पहुँचने में, पूरा का पूरा मेल्ट होने में, लेटेंट heat कंज्यूम होने में जितना टाइम लगता था उसका डबल टाइम लगेगा, क्योंकि मास डबल हो चुका है। तो ये वाली जो लेंथ इतने में सिमट गई थी, अब वो हमारे लिए इतनी बड़ी हो जाएगी, है ना। यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो टाइम लगा था, अब वो वाला टाइम भी हमें डबल लगने वाला है इस तरीके से। तो हमारे पास एक्चुअली इसका जो ग्राफ होगा वो आप देखोगे ये यहाँ पे आ जाता है और ये वाला हमारे पास यहाँ कहीं इधर आएगा इस तरीके से।
ठीक। और फिर ये इधर जाएगा, पता नहीं कहाँ तक, बहुत लंबा चला जाएगा इतना। एग्जैक्टली ये जो था उसकी डबल ये वाली वैल्यू होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ से फिर से हमारे पास ग्राफ ऊपर की तरफ ऐसे जाता है। तो इस तरीके से हमारे पास हीटिंग ग्राफ काम करते हैं। और अब इसका एक न्यूमेरिक वैल्यू वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। हमें एक ये heating curve दिया है और हमें कुछ वैल्यूज़ पता करनी है। कौन कौन सी वैल्यूज़ पता करनी है? L F upon L V है ना, फ्यूजन की और वेपराइजेशन की, इनका रेशियो, और ये सॉलिड्स की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का रेशियो पता करना है। कुछ हमें न्यूमेरिक वैल्यूज़ यहाँ पर दी हुई हैं, तो कैसे पता करोगे? ये सारी की सारी थ्योरी अभी अभी हमने पढ़ ली है। तो मैं चाहता हूँ कि आप वीडियो को पॉज करो और क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ये वैल्यू आती है 0.4, ये होता है one ratio one by root three ratio root three. बहुत ही अच्छा सवाल है, यहाँ पर इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले तो हमें पता है कि ये जो L F upon L V है ये क्या चीज़ है। एल एफ क्या होता है, यहाँ पे फ्यूजन यहाँ हो रहा होगा लेटेंट heat में, वेपराइजेशन यहाँ हो रहा होगा। तो हमारे पास फ्यूजन वाली जो heat है, कितनी heat लगी होगी उसको मेल्ट कराने के लिए, वो इस टाइम इंटरवल के प्रोपोर्शनल होगी, और मेल्टिंग के लिए, सॉरी इवेपोरेशन में जितनी heat लगी होगी वो इस टाइम इंटरवल के प्रोपोर्शनल होगी। तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू जाती है, ये हो जाएगा ट्वेंटी माइनस टेन, जो कि ये वाली लेंथ है, और ये वाली लेंथ डिनोमिनेटर में आ जाएगी जो है हमारी forty eight minus twenty three. तो ये हो जाता है ten divided by twenty five which is equal to zero point four हमारा आंसर आ जाता है। अब देखते हैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किस तरीके से पता कर सकते हैं। तो देखो हमारे पास slope is proportional to one upon S, इस तरीके से हमें पता है। अगर हमें एस का रेशियो पता करना है तो हम लिख देंगे S is proportional to one upon slope. अगर मैं इसको बोलूँ दिस इज़, ये बोल क्या दूँ, ये है ही हमारे पास सॉलिड है ना, ये है हमारे पास लिक्विड और ये हमारे पास गैस। तो मैं जानता हूँ slope of solid, slope of solid यहाँ पर हो जाएगा इसका tan थीटा, तो वो हो जाएगा tan forty five. तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन टेन फोर्टी फाइव, है ना, वन अपॉन स्लोप के ये प्रोपोर्शनल है। रेशियो में हमारे पास आ जाएगा एस लिक्विड, वो जाएगा one upon slope of liquid. यहाँ पे हमारे पास स्लोप कितना है, वन अपॉन टेन सिक्सटी, ये वैल्यू आ जाएगी।
और यहाँ पे गैसियस फेज में हमारे पास आ जाएगा one divided by tan thirty, तो ये आ जाएगा one divided by tan thirty. तो ये होता है one ratio one upon tan sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री और ये होता है हमारे पास one upon one divided by root three. तो विच इज़ इक्वल टू इसकी वैल्यू आ जाती है कितनी, ये ऊपर चला जाएगा और बन जाएगा रूट थ्री। इनकी न्यूमेरिक वैल्यूज़ भी आप देख सकते हैं, ये होता है one ratio zero point five eight ratio one point seven three, ऐसी कुछ वैल्यूज़ हमें मिलती हैं। अब इसकी फील लेने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पर जो स्लोप था, यहाँ पर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो भी थी, लिक्विड की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी उससे कम है, तभी तो यहाँ पे जल्दी टेम्परेचर बढ़ता है, इसीलिए इसका स्लोप ज़्यादा ऐसे ऊपर उठा हुआ है। तो हम देख रहे हैं सॉलिड से कम यहाँ पर हमारी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आती है और गैस की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सबसे ज़्यादा आ रही है, है ना, इसीलिए उसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है। देखो यहाँ 45 डिग्री के एंगल से बढ़ रहा था, यहाँ 60 के एंगल से बढ़ रहा था, यहाँ सिर्फ 30 के एंगल से बढ़ रहा है, यानी कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा हीट की ज़रूरत पड़ती है थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ाने में, यानी कि उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी या फिर हीट कैपेसिटी ज़्यादा है, तो हमारे पास वो वैल्यू भी देखो यहाँ पर बड़ी आई हुई है। अब इसी पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारे पास फिर से एक heating curve है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास ध्यान देने की बात क्या है, यहाँ पर मास और यहाँ पर ट्वाइस ऑफ मास, मास अलग अलग है। फिर से हमें एनालाइज करना है। ध्यान क्या देंगे, हमारा जो स्लोप होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, one upon specific heat capacity नहीं, सी हीट कैपेसिटी, या फिर आप इसी को लिख सकते हो one upon M S, mass का यहाँ पर यूज़ हो। इसी चीज़ के साथ वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, यहाँ पर वैल्यू आएगी हमारे पास फोर, ये वाली वैल्यू आएगी ज़ीरो पॉइंट सिक्स। कैसे आया, सॉल्व करते हैं। हमें पता है L A upon L B अगर पता करना है तो latent heat of A, latent heat of A मैं कैसे पता कर सकता हूँ? क्या मैं यहाँ पे सिर्फ देख करके ही बता सकता हूँ? देखो बी का मास दो गुना है, लेकिन फिर भी उसकी लेटेंट हीट में टाइम हाफ ही लग रहा है, यानी कि इसकी लेटेंट हीट कैपेसिटी कम होगी ना, लेटेंट हीट इसकी बहुत छोटी होगी, तभी ये जल्दी से इसका फेस चेंज हो गया, जबकि इसका मास डबल था। तो यहीं से मुझे पता चल जा रहा है कि इसकी लेटेंट हीट जो ए की है वो बी वाली से चार गुना होने वाली है, लेकिन इसकी कैलकुलेशन हम करके देख लेते हैं। देखो हमारे पास P इंटू डेल्टा टी जो होता है, delta T time, power into time, वो हो जाती है हीट एनर्जी कितनी दी गई है। हीट एनर्जी जो देते हैं उससे क्या होता है, उस मास का फेस चेंज हो जाता है, तो वो हो जाता है एम, जिसकी वैल्यू आ जाती है is equal to M into L.
अभी जो भी लेटेंट heat है, अगर ये फ्यूजन हो रहा है तो फ्यूजन ही सही, यहाँ पे क्या हो रहा है, अच्छा सॉलिड है, हाँ फ्यूजन वाली लेटेंट heat है, ठीक है। तो यहाँ से हमें एल की वैल्यू पता चलती है, L is equal to P delta T upon M. तो L is proportional to, L is proportional to delta T upon M हमें पता चल गया। तो हमें पता चल जाएगा L A upon L B की वैल्यू आ जाएगी M B upon delta T of B into delta T of A divided by M of A. यहाँ से वैल्यूज रखना शुरू करो। मास ऑफ बी कितना है, मास ऑफ बी है twice into mass of A, तो ये हो जाएगा हमारे पास two M divided by M. और delta T of A, delta T of A कितना है, ए को देखो टाइम लगा है टेन से लेकर के थर्टी, तो ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी माइनस टेन यानी कि ट्वेंटी डिवाइडेड बाय हमारे पास डेल्टा टी ऑफ बी कितना है, बी को समय लगा है बीस से लेकर तीस तक यानी कि दस सेकेंड, तो यहाँ पर आ जाएगा टेन। आप देखते हुए कट जाता है इस तरीके से हमारे पास वैल्यू आ जाती है this is equal to four, तो हमारा आंसर आता है फोर। बहुत ही आसान था। अब देखते हैं ये S A upon S B, specific heat capacity of A और बी का क्या रिलेशन है, और वो भी कहाँ पर, जब वो लोग सॉलिड में है। सॉलिड में यानी यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखनी पड़ेंगी। क्या मैं बोल सकता हूँ कि इस सॉलिड ए की, सॉलिड ए की जो heat कैपेसिटी है वो कम है, तभी तो यहाँ पे देखो मैं heat देना शुरू करता हूँ, ए का टेम्परेचर तो बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, बी का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है ना, तो यानी बी को ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि उसकी heat कैपेसिटी ज़्यादा होगी। तो हमें पता चल जाता है बी की heat कैपेसिटी ज़्यादा, लेकिन ये heat कैपेसिटी है, स्पेसिफिक heat कैपेसिटी नहीं है, है ना। हमने देखा भी था, क्या देखा था, slope is proportional to one upon M S, या फिर मैं लिख सकता हूँ S is proportional to slope multiplied by M. हमें पता करना है S A upon S B, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा M B slope of B divided by M A slope of A. Mass of B की वैल्यू है two M, mass of A है एम, तो ये तो हमारे कट जाएंगे, इस तरीके से वैल्यू आ जाएगी टू, है ना। यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं this is equal to two. Slope of B कितना है, बी का स्लोप देखो ये है हमारे पास, बी का स्लोप हो जाता है यहाँ पर 120 माइनस ज़ीरो, ये वाली लेंथ डिवाइडेड बाय ये वाला, तो ये हो जाएगा 120 डिवाइडेड बाय 20, ये हो जाता है 120 डिवाइडेड बाय 20। नीचे डिनोमिनेटर में हमारे पास स्लोप ऑफ ए, ए के लिए जो स्लोप है वो कितनी है, वो हो जाएगी दिस डिवाइडेड बाय दिस, वही तो होता है tan theta perpendicular upon base. तो ये वाली लेंथ है हमारे पास 200 माइनस ज़ीरो डिवाइडेड बाय 10, तो हो जाएगा 200 डिवाइडेड बाय 10।
यहाँ पर आप देखते हो ये इस तरीके से कट जाता है, टू से ये टू कट जाता है, ये इस तरीके से कट जाता है। इसकी वैल्यू आ जाती है हमारे पास twelve divided by twenty which is equal to point six, और यही हमारा आंसर है। अब इसका एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं जो कि एक्चुअली बहुत ज़्यादा आसान है। A block of ice at minus 10 degree Celsius is slowly heated and converted to steam at itna. Which of the following curve represents the phenomena qualitatively? Video को पॉज करो, सॉल्व करो, गलत नहीं होना चाहिए। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ए। और यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे पास आइस थी माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे, तो इसको जब भी मैं heat दूंगा तो ये सीधे लेटेंट heat में नहीं जाएगी, पहले थोड़ा सेंसिबल heat रहेगी, इसका थोड़ा टेम्परेचर बढ़ेगा, तो थोड़ा टेम्परेचर बढ़ेगा। यहाँ पर तो सीधे ही टेम्परेचर कांस्टेंट था, और वैसे भी heat देते जा रहे हैं तो टेम्परेचर कम तो नहीं हो सकता, तो ये हो नहीं सकता। यहाँ पर तो ये अलग ही ऐसी लाइन है, ये तो हमने कभी देखी नहीं, तो ये भी हो नहीं सकता। यहाँ पर भी देखो टेम्परेचर स्टार्टिंग में कांस्टेंट है, ये भी हो नहीं सकता, तो हमारे पास यही होने वाला है। इसका आंसर आया था option number A is the correct answer. Heating curve में मज़ा आया तो प्लीज़ YOLO JEE की पूरी की पूरी सीरीज़ देखो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और आपको वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ यार crashup को सपोर्ट करो, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और इस क्यू आर कोड को आप स्कैन कर सकते हो, कुछ डोनेट कर सकते हो, उससे मैं और भी ऐसे वीडियोस आपके लिए बना करके ला पाऊँगा। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। YOLO.